आज हम बात करने वाले एक ऐसे टॉपिक पे जो काफ़ी डिमांड में है। सबसे पहले वो आपके डॉक्यूमेंट्स चेक करेंगे। पोर्टाज कॉलेज में सेमेस्टर गैप, क्या ये कॉलेज वर्क परमिट देगा या नहीं देगा। Hello everyone, welcome to another vlog. I am Vishal Yadav और आप सब देख रहे हैं ऑब्वियसली VISHAL YADAV ही। सबसे पहले तो भाई आप सभी को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं, happy Diwali to all of you. आज हम बात करने वाले एक ऐसे टॉपिक पे जो काफ़ी डिमांड में है। काफ़ी क्वेश्चंस आ रहे थे, INSTA पे डीएम आ रहे थे, यहाँ पे कमेंट सेक्शन में लोग कमेंट किए जा रहे थे। सो बेसिकली ये एक इन्फॉर्मेटिव व्लॉग है। इसमें हम कहीं घूमने नहीं जा रहे, कुछ ऐसा नहीं दिखा रहा मैं कि भाई कहीं बाहर गेड़ी वेड़ी मार रहे हैं। ये सिर्फ एक इन्फॉर्मेटिव व्लॉग है, काइंड ऑफ आप Q&A कह सकते हो। सबसे पहला क्वेश्चन है भाई इमिग्रेशन के रिगार्डिंग। एक भाई ने पूछा है कि आपका कोर्स TA का है यानी टीचर्स असिस्टेंट, सो इमिग्रेशन में आपने क्या कुछ बोला? तो भाई देखो, पहले मेरा कोर्स TA का था, टीचर असिस्टेंट का, बट अभी मैं चेंज करवा चुका हूँ, बिजनेस मैनेजमेंट मेरा कोर्स है। बाकी मैंने इमिग्रेशन में क्या कुछ बोला, क्या क्वेश्चन थे, वो मैंने पिछले व्लॉग में, यानी जो इंडिया टू canada का व्लॉग था उसमें मैंने कवर किए थे, बट मैं फिर भी एक बार बताता हूँ। सबसे पहले वो आपके डॉक्यूमेंट्स चेक करेंगे, आपका ऑफर लेटर और जो भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं मेन वो चेक करेंगे। उसके बाद वो पूछते हैं कि आप अपने कॉलेज के पोर्टल में लॉगिन करके बताओ। बट जो भी बच्चा पोर्टाज कॉलेज में आ रहा है उसको पता है कि यहाँ पे भाई अपने को अलाउड है नहीं, अपने को एक्सेस देते नहीं है यार पोर्टल का। सो जस्ट सिंपली उनको बोल दो कि हमें अभी एक्सेस है नहीं पोर्टल का, जब हम ओरिएंटेशन को अटेंड करेंगे उसके बाद हमें पोर्टल का एक्सेस मिलेगा। सो बस इतना ही बोलना होता है, उसके बाद वो ज़्यादा कुछ बोलते नहीं है। बट आपके डॉक्यूमेंट्स वैलिड होने चाहिए, डॉक्यूमेंट्स में उनको ये ना लगे कि यार कुछ फेक है, ठीक है। और बाकी जो नेट या नॉर्क्वेस्ट मारे वो ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि भाई वो पहले ही एक्सेस दे देते हैं आपको अपने पोर्टल का। तुम ट्राई मत करना कि तुम भी यही बोल दो, ये सिर्फ पोर्टाज वालों के लिए है। दूसरा क्वेश्चन आता है भाई कि कोर्स चेंज करने का प्रोसेस बताओ। यार TA से बिजनेस मैनेजमेंट में आया, सो उसका क्या कुछ प्रोसेस था मैं आपको बता देता हूँ। मेरी फीस थी 16,400 समथिंग एक साल की, फर्स्ट ईयर की, TA में <laughs> यानी टीचर असिस्टेंट में। बट जो बिजनेस मैनेजमेंट की फ़ीस थी वो थी 17,000 के अराउंड, यानी 16,900 समथिंग। सो जो रेस्ट ऑफ अमाउंट था जो मेरे को पे करना था, यानी 16,500 के करीब तो मैं इंडिया से पे करके आया था, बट जो रेस्ट ऑफ अमाउंट है वो मेरे को पे करना था इनको। सो मैंने इनको बोला कि भाई मेरे को अपना कोर्स चेंज करना है। बाकी किस्मत की बात है भाई, एक ही सीट थी इन पे, सो हो गया ट्रांसफ़र। और जो ऊपर की पेमेंट थी यानी 450 या $490 के अराउंड, वो मेरे को पे करने थे, वो मैंने इनको पे कर दिए। इन्होंने मेरे को डॉक्यूमेंट्स दे दिए, फीस रिसीट दे दी, बस उसके बाद फिर अपनी क्लास स्टार्ट होगी।
अच्छा।
इसके बाद भाई अपने पास क्वेश्चन आता है कि Portage college में सेमेस्टर गैप है या नहीं है, अगर है तो कितना है और क्या कुछ है उसका हिसाब किताब। सो देखो यार, Portage college में सेमेस्टर गैप नहीं आते। हाँ आपने सही सुना, कोई 4 महीने का सेमेस्टर गैप नहीं है। बट एक बेनिफिट है, आपकी क्लास जो होती है वो 2.5 दिन की है, यानी 2 दिन फुल टाइम और 1 दिन हाफ टाइम, यानी 3 या 4 घंटे की। तो वो आप पे बेनिफिट है। बाकी सेमेस्टर गैप नहीं है यार। यहाँ पे हर एक कोर्स के बाद छुट्टी होती है। जैसे हमारा ऐसा कुछ है कि आपका एक महीने एक ही कोर्स चलेगा, एक ही सब्जेक्ट चलेगा, उसके एग्ज़ाम, क्विज सब कुछ एक ही महीने में ख़त्म। उसके बाद आपकी हफ्ते की या 10 दिन की छुट्टी होती है, फिर दूसरा कोर्स स्टार्ट होता है। सो ऐसा कुछ प्रोसेस है। बाकी मेन बेनिफिट यही है यार कि 2.5 दिन का कॉलेज है, 2.5 दिन के बाद आप फ्री हो, जॉब करो, बढ़िया रेस्ट करो, ठीक है। 4 महीने का गैप होता है जिनको अपन सेमेस्टर गैप बोल देते हैं, सेमेस्टर ब्रेक। उसका यहाँ कुछ ऐसा है कि यार एक टर्म के बाद अभी तक तो हमारे में भाई कोई छुट्टी दिखाई नहीं है, हम पे जो स्केड्यूल है उसमें छुट्टी नहीं है। बट विंटर्स की छुट्टियाँ 15 दिन की, 15 या 20 दिन की। सो बस इतना ही है यार, ज़्यादा कुछ मेरे को भी पता नहीं है इसके बारे में, पर नहीं है, सेमेस्टर गैप नहीं है इसके अंदर जहाँ तक मेरे को नॉलेज है, ठीक है। सो अपना फीस वगैरह का जुगाड़ भाई देख लेना, बाकी हो जाता है सब, इतनी कोई टेंशन वाली बात है नहीं, ठीक है। और हाँ यार, नॉर्मली canada में जो कॉलेजेस होते हैं उसमें फर्स्ट ईयर को आप 8 मंथ्स में कवर कर लेते हो, यानी जो फर्स्ट ईयर होती है वो 8 महीने की ही होती है, 8 से 10 महीने का होता है नॉर्मली इनका। तो अपना कोई ऐसा हिसाब नहीं है भाई, Portage college के अंदर 12 महीने का कोर्स है ये पूरा, और 12 महीने ही पढ़ाई होएगी, जो अभी तक नॉलेज हमें है उस हिसाब से। तो बाकी आगे कोई रूल वगैरह चेंज करें या कुछ स्केड्यूल इधर उधर करें तो कुछ कह नहीं सकते उसके बारे में। इसके बाद भाई सबसे मेन क्वेश्चन जो सबसे ज़्यादा डिमांड में है, जो सबसे ज़्यादा काइंड ऑफ कह सकते हो कि यार क्यूरी है हर एक बंदे की, जो भी इंटरनेशनल स्टूडेंट यहाँ पे आने की सोच रहा है, खासकर Portage college में, क्या ये कॉलेज वर्क परमिट देगा या नहीं देगा, क्या इसके थ्रू PNP लगेगी, AINP लगेगी, PR मिलेगी या नहीं मिलेगी। इसका आंसर करने से पहले मैं बताना चाहूँगा आपको एक ऐसे प्लेटफॉर्म के बारे में जो हेल्प करता है स्टूडेंट्स की रिगार्डिंग लोन प्रोसेस। सो अभी हम बात करने वाले हैं gyandhan platform के बारे में। सो बेसिकली gyandhan क्या है? gyandhan एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो हेल्प करती है स्टूडेंट्स की एजुकेशन लोन के रिगार्डिंग। और यार ये इतना ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म है कि अभी तक 15,000 से भी ज़्यादा बच्चों के लोन पास हो चुके हैं, उनको उनका अमाउंट मिल चुका है। और अगर बात करें अमाउंट में तो भाई 5,000 करोड़ से भी ज़्यादा का लोन पास हो चुका है, यानी बच्चों को अपनी फ़ीस के लिए पैसे जुगाड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ी।
सो यार काफ़ी ट्रस्टेड ऐप है। अगर इतने ज़्यादा हज़ारों करोड़ की बात हो रही है, 1-2 करोड़ की बात नहीं हो रही, 1000 करोड़ की बात हो रही है, और 1-2 बच्चे, 100 बच्चे, 200 बच्चों की भी बात नहीं हो रही, 15,000 से भी ज़्यादा बच्चे, यानी ट्रस्टेड है। सो बेसिकली gyandhan काम कैसे करता है? gyandhan linked है भाई काफ़ी सारे बैंक से, काफ़ी सारे लेंडर से, चाहे वो नेशनल हो या इंटरनेशनल हो। इधर वो इंडिया में भी हो सकते हैं और इंडिया से बाहर भी हो सकते हैं, लाइक canada, USA, Australia, UK, जहाँ भी आपको जाना हो। सो इसका मेन काम होता है कि ये हेल्प करेगा स्टूडेंट्स की उनका लोन पास कराने में। और इसका सबसे बड़ा फ़ायदा है कि भाई ये फ्री ऑफ कॉस्ट काम करता है, मतलब आपसे एक भी रुपया नहीं लिया जाएगा आपकी फाइल प्रोसेस करने का या किसी भी पॉइंट पे जब तक आपको लोन पास नहीं हो जाता। पास होने के बाद भी भाई आपसे कोई पैसा नहीं लेते क्योंकि ये कमीशन बेस्ड होते हैं, ठीक है। सो आपके लिए तो फ्री है। तो अब बात करते हैं भाई इसको यूज़ कैसे करना है। सो यूज़ करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ जाओ, क्लिक करो। उसके बाद आप इनकी वेबसाइट पर जाओगे, साइन अप करो। उसके बाद बात करो आप इनके एग्जीक्यूटिव से, वो आपकी हेल्प करेंगे। वो आपसे आपके डॉक्यूमेंट्स मांगेंगे, आप उनको डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड करो। आपके डॉक्यूमेंट्स के हिसाब से, यानी आप कहाँ पर स्टैंड करते हैं। लाइक कोई बच्चा हुआ जिसके 98%, 99% आ रहे हैं, उसको अलग लोन मिलेगा। अलग लोन का मतलब है कि उसको एक हाई अमाउंट मिल जाता है। दूसरा, किसी के 70 हैं या 80 हैं तो उनको थोड़ा सा कम मिलेगा कंपैरेटिव टू 95, 98 वालों से, ठीक है, बट लोन मिलेगा। तो बस आपको सिर्फ उनसे अपने डॉक्यूमेंट्स शेयर करने हैं और उनसे बात करनी है, वो आपकी हेल्प कर देंगे। दूसरा, gyandhan आपको नहीं बोलता कि भाई आप किसी भी अलग बैंक में जाओ या किसी भी एक पर्टिकुलर बैंक में जाओ और उसमें अपना अकाउंट ओपन कराओ, ऐसा कुछ नहीं है। चाहे आपका अकाउंट SBI में हो, PNB में हो, एक्सिस बैंक में हो, HDFC या किसी भी बैंक में हो, ये आपको उसी बैंक के थ्रू लोन पास करा देते हैं, ठीक है। तो भाई ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं है, जाओ एक बार इनसे बात करो, कोई आपके पैसे नहीं लग रहे, ठीक है। तो देखो, अब आप ये सोच रहे होगे कि भाई हम gyandhan के थ्रू ही क्यों लोन पास कराएं। तो यार देखो, अगर आपको नॉर्मली बैंक में मिलता हूँ 9% रेट के हिसाब से, मैं कोई एग्जैक्ट नहीं बता रहा, मेरे को नहीं पता कि भाई 13% है 12% है, बट एक राउंड ऑफ करते हैं, एक एग्जाम्पल है। अगर 9% के हिसाब से आपको इंटरेस्ट रेट है तो ये आपकी हेल्प करेगा उसको और कम करवाने में। ये आपसे कोई चार्ज नहीं लेगा उस चीज़ के, ये अपने थ्रू आपका लोन कम करा देगा, ठीक है। सो भाई मैं तो यही कहूँगा एक बार जाओ, ट्राई करके देखो, कोई आपको नुकसान नहीं है इस चीज़ में, ट्राई करने में कुछ नहीं जाता। अब बात करते हैं भाई जो सबसे मेन क्वेश्चन था उसकी, यानी PNP, AINP, PR ये सब पोर्टाज कराएगा नहीं कराएगा। तो देखो यार, अभी तक कोई ऐसे सामने नहीं आया कि यार ये कॉलेज PR में हेल्प करेगा, लाइक AINP, PNP provide करवाएगा या नहीं करवाएगा, या ये एलिजिबल है या नहीं।
जितना मेरे को पता है, जितना मैंने अपने सीनियर से पूछा, टीचर से पूछा, उन्होंने सिर्फ ये कहा है कि Portage college आपको वर्क परमिट देगा, उसके बाद ये कुछ नहीं कर सकते भाई, चाहे आपकी AINP लगे, PNP लगे ना लगे, इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ना ये खुल के बता रहे कि भाई आप एलिजिबल हो या नहीं हो, ये बस ये कह रहे हैं कि आप अपना कोर्स सक्सेसफुली पास करो और आपको अपना डिप्लोमा या डिग्री जो भी हो मिल जाएगी और वर्क परमिट भी मिलेगा। इसके अलावा भाई कोई क्लैरिटी नहीं अभी तक तो। दूसरा जो आपका क्वेश्चन है कि भाई ट्रेडिशनल और नॉन ट्रेडिशनल क्या होते हैं, मैंने अपने प्रोफेसर से कंसल्ट किया था कि ट्रेडिशनल और नॉन ट्रेडिशनल में क्या फ़र्क और ये होते क्या हैं। सो उनकी साइड से तो यही था कि ट्रेडिशनल का मतलब है क्रेडिट पॉइंट आपके जुड़ेंगे। जैसे आपने एक सेम पढ़ाई की पोर्टाज से, दूसरे सेम में आप जा रहे हो नेट या नॉर्कवेस्ट या कहीं भी दूसरी जगह सेम कोर्स में। सो अगर आप पे क्रेडिशनल पॉइंट्स है, अगर आपका कोर्स ट्रेडिशनल है तो आपकी हेल्प हो जाएगी कि आप स्टार्ट कर सकते हो दूसरे कॉलेज में। बट अगर आपका कोर्स नॉन ट्रेडिशनल है तो आप स्टार्टिंग से ही स्टार्ट करोगे, यानी आपने एक सेमेस्टर लगाया पोर्टाज में, पोर्टाज में आपने स्टडी की अपनी, सक्सेसफुली पास भी हो गए उस सेमेस्टर में, उसके बाद आप चाह रहे हो कि मैं नेट में चला जाऊं, आप नहीं जा सकते। नेट में आपको स्टार्टिंग से ही स्टार्ट करना पड़ेगा क्योंकि आपका कोर्स नॉन ट्रेडिशनल है। सो भाई ट्रेडिशनल और नॉन ट्रेडिशनल में ये डिफरेंस है। इसके बाद भाई जो भी अपडेट आएगा मैं आपसे शेयर करूंगा कि भाई AINP लगेगी नहीं लगेगी या क्या कुछ सिनेरियो इनका। तब तक के लिए भाई इस टॉपिक को यहीं पे ख़त्म करते हैं। इसी के साथ भाई व्लॉग को एंड करते हुए मैं यही बताऊंगा, Instagram पे जाओ यार, फॉलो करो। तुम इतने DM करते हो, फॉलो करते नहीं हो, ठीक है। सो भाई फॉलो भी कर लिया करो। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, till then bye and have a safe Diwali.